किसानों के गेहूं को समर्थन मूल्य पर खरीदने के लिए इस वर्ष अभी तक साइलो प्लाट स्पॉट को भंडारण और तौल की स्वीकृति जिला खाद्य एवं आपूर्ति विभाग ने नहीं दी है, जबकि पिछले वर्ष 5000 टन किसानों का गेहूं भंडारण किया गया था। साइलो प्लांट पर पिछले साल तरह इस वर्ष खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति विभाग ने साइलो प्लाट स्पॉट केंद्र लगाने की अब तक स्वीकृति नहीं दी है। साइलो प्लाट स्पॉट केंद्र नहीं बनाए जाने से किसानों में मायूसी स्पष्ट देखी जा सकती है। किसानों की मंशा है कि पिछले वर्ष की तरह इस वर्ष भी प्रशासन को साइलो स्पॉट केंद्र स्थापित करना चाहिए। किसानों की गेहूं की फसल को समर्थन मूल्य पर खरीदने के लिए इस वर्ष जिला प्रशासन ने पिछले साल की तरह ही खरीदी केंद्र स्थापित किए हैं, लेकिन इस वर्ष खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति विभाग ने साइलो प्लाट स्पॉट को अब तक स्थापित करने के लिए स्वीकृति प्रदान नहीं की है। साइलो प्लाट स्पॉट एक प्रकार से भंडारण की नई तकनीकी है। इसमें किसान अपनी फसल को ट्रैक्टर ट्राली में भरकर साइलो केंद्र पर तौल के लिए जाते हैं, जहां साइलो केंद्र प्रभारी किसान की फसल को एक बार में ही पूरी तौल कर उसे साइलो बैग में भंडारित कर देता है। यह साइलो बैग गर्मी, बरसात और ठंड किसी भी मौसम में गेहूं को खराब नहीं होने देता। उपार्जन केंद्रों में किसानों की फसल का ठीक से भंडारण और तौल के लिए उचित व्यवस्थाएं खरीदी केंद्रों पर नहीं होती हैं। गत वर्ष थरेट सेंगुआ के मध्य एक साइलो प्लांट भी स्थापित किया गया था। इस साइलो प्लांट स्पॉट में किसानों ने अपनी फसल बेचने में बहुत दिलचस्पी दिखाई थी, क्योंकि सरकारी सोसाइटी के खरीदी केंद्रों में किसानों को घट तौल के साथ साथ अपनी फसल बेचने के लिए कई कई दिनों का इंतजार करना पड़ता था। साथ ही अपनी फसल बेचने पैसे भी देना पड़ता था। लेकिन साइलो प्लॉट स्पॉट में अपनी फसल बेचने वाले किसानों को समय की बचत के साथ साथ घट तौल और लंबी लंबी लाइनों में लगने वाली परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। किसान अपनी फसल बेचने उपार्जन केंद्रों पर जाते थे, तब केंद्रों पर अनाज का उठाव नहीं होना या बारदाना खत्म हो जाने की स्थिति में कई कई दिनों तक किसान को अपनी फसल की तुलाई का इंतजार करना पड़ता था। इतना ही नहीं, खरीदी केंद्रों में अव्यवस्थाओं के चलते किसानों को घट तौल और अन्य सुविधा शुल्क भी देने पड़ते थे। तब कहीं बड़ी मुश्किल से किसानों को गेहूं की तौल हो पाती थी।